Everyone, welcome to Seepika Social Science Classes. So students, इस लेक्चर में हम क्या पढ़ने वाले हैं? Movement in Plantation Field. तो हमारा ये प्रीवियस टॉपिक ही है नॉन कॉपरेशन मूवमेंट का। हमने देखा था different ideas were perceived by the people of towns, countryside, and now we will read about the movements in the plantation. Non cooperation movement का जो आइडिया था टाउन्स के लोगों ने अलग परसीव किया, कंट्री साइड के लोगों ने अलग परसीव किया। कंट्री साइड मतलब पीजेंट और ट्राइबल लोगों ने। और अब हम पढ़ेंगे the ideas perceived by the plantation workers. उन्होंने जो नॉन कॉपरेशन के मूवमेंट के आइडिया को कैसे परसीव किया। Plantation workers had their own notion of Swaraj. Plantation workers का भी अपना एक आइडिया था स्वराज से रिलेटेड। मैंने Previous video में भी आपको बताया था कि स्वराज लोगों ने एंटी ब्रिटिश को लेके नहीं किया था। सिटीज में थोड़े से लोग अवेयर थे, एडुकेटेड थे, तो उन्होंने उस आइडिया को ब्रिटिशर्स के अगेंस्ट यूज किया। बट कंट्री साइड के लोगों ने भी आज़ादी को क्या लिया कि हम किससे आज़ाद होना चाहते हैं। उन्हें ये लग रहा था जिस पर्सन के अंडर हम वर्क कर रहे हैं, मतलब अगर हम, अ, अ, जैसे कंट्री साइड में तालुकदार्स के अंडर थे, लैंडलॉर्ड्स के अंडर थे, तो हमें सिर्फ उनसे आज़ादी चाहिए। तो उनके लिए आज़ादी ब्रिटिशर से आज़ादी नहीं थी। In the same way plantation workers ने भी क्या लिया कि हम जिसके अंडर वर्क कर रहे हैं हमें आज़ादी उनसे चाहिए। तो वो किसके अंडर वर्क कर रहे थे? वो अन-, वर्क कर रहे थे प्लांटेशन ओनर्स के अंडर। तो उनका आइडिया जो था स्वराज को लेकर वो भी क्या था, बिल्कुल डिफरेंट। अब उनके लिए फ्रीडम पढ़ेंगे क्या है, अ, प्लांटेशन वर्कर्स के लिए। Right to move freely in and out of the area confined to them. Means वो जिस एरिया में रह रहे हैं, असम के वर्कर्स थे, वो ये चाहते थे हमारे लिए आज़ादी क्या है, वो ये चाहते थे हमारे लिए आज़ादी ये है कि हम अपने एरिया में फ्रीली आ सकें और जा सकें। उनसे ही उनका लाइवलीहुड चलता था। भाई हमारे ऊपर कोई रिस्ट्रिक्शन ना हो, हमें कहीं भी अपने, अ, जो हमारा फील्ड है उसमें आने जाने की आज़ादी हो। उनके लिए आज़ादी सिर्फ इतनी ही मैटर करती थी। उनके लिए ब्रिटिशर से आज़ाद होना मैटर नहीं करता था, उनके लिए अपने प्लांटेशन ओनर से आज़ाद होना मैटर करता था। अब एक और एक्ट लगा हुआ था वहां पर, क्या था? इनलैंड इमिग्रेशन एक्ट ऑफ 1859। किसने ये अप्लाई करवाया था? ये एक्ट किसने किया था? ब्रिटिशर्स ने। इस एक्ट के अकॉर्डिंग क्या रिस्ट्रिक्शंस लग गई थी? पीछे भी बताया था कि 2/3 एरिया जो था वो गवर्नमेंट ने अपने अंडर कर लिया था। कन्फाइंड एरिया बोलते हैं जो गवर्नमेंट के अंदर होता है, जिसके अंदर आपकी मूवमेंट जो होती है फ्रीली नहीं होती। अब workers were not allowed to leave the plantation without permission. Means ये है कि वहां पर जो वर्कर्स काम कर रहे थे उन्हें बिना परमिशन के वहां से जाना अलाउड नहीं था। देखिए मैं एक एग्जांपल लेती हूँ, जैसे एक पर्सन जॉब करता है, अगर वो नहीं जाता तो जॉब पर तो वो फ्री है। पर अगर वो जॉब पे गया है विदाउट बॉस की परमिशन के, वो हाफ़ टाइम में वापस नहीं आ सकता। मतलब उसे अपने बॉस से तो परमिशन लेनी पड़ेगी। इन द सेम वे अगर प्लांटेशन वर्कर्स वहाँ पर काम करते थे तो बिना प्लांटेशन ओनर की परमिशन के वो वहाँ से छोड़ के नहीं आ सकते थे। और परमिशन के साथ भी क्या होता था, वो परमिशन बार बार अप्लाई करते थे कि हम क्या अपने वापस चले जाएँ गाँव। दस में से वन टाइम भी उनकी जो परमिशन थी ग्रांट नहीं होती थी मतलब उनको मिलती ही नहीं थी। मीन्स जो पर्सन एक बारी इस प्लांटेशन जो फील्ड्स हैं उसमें काम करने के लिए आ गया, उसके लिए वापस जाना बहुत मुश्किल हो जाता है। तो अब क्या हुआ, जब लोग थे प्लांटेशन जो वर्कर्स थे, उन्होंने सोचा अब नॉन कॉपरेशन मूवमेंट आ गया। और किसने चलाया ये? गांधी जी ने चलाया। मतलब गांधी जी ने चलाया तो मतलब गांधी राज आ गया। गांधी राज आने का मतलब है कि अब हमारे को गांधी जी क्या दिलवाएँगे? आज़ादी। उन्होंने गांधी राज का मीनिंग इस तरीके से लिया कि अब हमें आज़ादी मिलने वाली है। अब हमें आज़ादी मिलने वाली है तो हम इस एक्ट को फॉलो नहीं करेंगे। इस एक्ट को भी फॉलो करने का कोई भी फ़ायदा नहीं है। अब हम आज़ाद होने वाले हैं। तो उन्होंने क्या किया? Many workers left the plantation and headed towards home. Workers ने क्या किया? वहाँ के प्लांटेशन फील्ड्स को वो छोड़कर भाग गए। कहाँ की ओर? अपने होम की तरफ़, क्योंकि उन्होंने आज़ादी को यही लिया था कि हम किससे आज़ाद हो जाएँ? अपने प्लांटेशन ओनर से। तो जब उन्होंने गांधी जी का नॉन कॉपरेशन मूवमेंट के बारे में सुना तो उनको ये लगा आज़ादी मिलने वाली है तो उन्होंने अपने प्लांटेशन फ़ील्ड छोड़े और घर की ओर निकल गए। But they could not reach their destination वो अपने डेस्टिनेशन तक नहीं पहुँच पाए। मतलब जिस विलेज में उन्होंने जाना था, वो वहाँ पर नहीं पहुँच पाए। क्या रीजन था इसका? On the way back to their destination they were caught by police and beaten by them जिस रास्ते से वो जा रहे थे, वहाँ पर पहले ही रेलवे और स्टीमर स्ट्राइक्स चल रही थी। उस स्ट्राइक को जो प्लांटेशन वर्कर थे, वो स्ट्राइक को देखने के लिए खड़े हो गए या उनके सपोर्ट के लिए खड़े हो गए। तो इतने में they were caught by police and beaten brutally by them इतने में पुलिस वालों ने उन्हें पकड़ा और बुरे तरीके से मारा और उन्हें वापस ही उस जो प्लांटेशन फ़ील्ड थे वहाँ पर ले गए। अब क्या हुआ, यहाँ पर इन लोगों को सक्सेस नहीं मिल पाई। उन्होंने सोचा था गांधी राज आ गया है तो हमें अगर हम इस जो उन्होंने एक्ट बनाया था इसको तोड़ के भाग भी जाएँगे तो कोई हमें कुछ नहीं कहेगा। पर बीच रास्ते में ही उन्हें पकड़ लिया गया और दोबारा से उस फ़ील्ड में क्या ले गए उन्हें वापस। तो हमने इस नॉन कॉपरेशन मूवमेंट के थ्री पार्ट्स पढ़े हैं, movement in the towns, movement in the countryside and movement in the plantation. Towns में जो लोग थे, हमने उसमें देखा था इकोनॉमिक जो डिप्रेशन आया था वो कैसे आया था कि जो हमारी इकोनॉमी थी वो बिल्कुल ही डाउन हो, हो गई थी। उसके बाद मूवमेंट इन कंट्री साइड में जो लोगों ने नॉन कॉपरेशन मूवमेंट का या गांधी जी के व्यू का क्या लिया उस, उन्होंने उन्होंने सोचा कि ये जो हमारा मूवमेंट है ये एंटी ब्रिटिश ना हो के किसके खिलाफ है, तालुकदार्स के और लैंडलॉर्ड्स के और मर्चेंट्स के। उन्होंने इस मूवमेंट को उनके खिलाफ सोचा। और जो प्लांटेशन वाले थे, प्लांटेशन वर्कर थे, उन्होंने इस मूवमेंट को किसके खिलाफ सोचा, प्लांटेशन ओनर्स के खिलाफ, इस एक्ट के खिलाफ वो खड़े हुए। पर इन सबने नॉन कॉपरेशन मूवमेंट के जो नोशन को डिफरेंट डिफरेंट तरीके से लिया। बट इससे एक बात क्लियर होती है कि सब लोगों ने इस जो मूवमेंट को अलग तरीके से लिया, बट वो लड़ किसके लिए रहे हैं, इनजस्टिस के लिए लड़े थे वो। तो इस मोमेंट में लोगों को ये बात समझ में आ गई थी कि हमें इनजस्टिस के खिलाफ खड़ा होना है। इनजस्टिस कौन कर रहे थे, ब्रिटिशर्स ही कर रहे थे। तो yet the people had taken Swaraj in different ways, but it created an emotion to all India agitation. मतलब हम इसको बोल सकते हैं पैन आइडेंटिटी बना दी। जब हम पूरे इकट्ठे होकर एक मुल्क के, एक कंट्री के लोग इकट्ठे होकर किसी चीज के अगेंस्ट जाते हैं तो वो क्या बन जाता है, ऑल इंडिया या जिस कंट्री की बात हो एजिटेशन। तो लोगों को ये लग रहा था अब हमें इसके अगेंस्ट खड़ा होना पड़ेगा। तो पहले वो अपने अपने लिए लड़ रहे थे। अब जो स्लोगन उभर के आया वो क्या था, पीपल का स्लोगन क्या हो गया, स्वतंत्र भारत। मतलब अब वो उनके खिलाफ नहीं, अब वो अपने भारत को ही आजाद देखना चाहते हैं। उनका जो मूवमेंट था किसी एक एरिया तक कन्फाइंड नहीं रहा, एक एरिया तक रिस्ट्रिक्टेड नहीं रहा। ये जो मूवमेंट था अब ऑल इंडिया का बन चुका था। ऑल इंडिया के लोग इसमें पार्टिसिपेट कर रहे थे। किसके खिलाफ पार्टिसिपेट कर रहे थे, ब्रिटिशर्स के खिलाफ। तो लोगों को एक बात समझ में आ गई थी कि अगर हमें आज़ादी चाहिए तो हमें ब्रिटिशर्स के खिलाफ, इनजस्टिस के खिलाफ खड़ा ही होना पड़ेगा। तो एक मोमेंट है, हम पढ़ते हैं उसका, जिसकी वजह से जो नॉन कॉपरेशन मूवमेंट था उसको क्या करना पड़ा, कॉल ऑफ करना पड़ा। कॉल ऑफ क्यों करना पड़ा, रीड करते हैं। एट चौरी चौरा इन गोरखपुर। गोरखपुर कहाँ पर है, उत्तर प्रदेश में। कौन से ईयर की बात कर रहे हैं हम, 1922। ये चौरी चौरा मूवमेंट हुआ था गोरखपुर उत्तर प्रदेश इन 1922 में। वहां पर लोग पीसफुल डेमोन्स्ट्रेशन, मतलब बिल्कुल शांति प्रिय जुलूस निकाल रहे थे। कहां पर, इन बाजार। Peaceful demonstration in a bazaar turn into a violent clash with the police. तो जब लोग डेमोन्स्ट्रेशन निकाल रहे थे, डेमोन्स्ट्रेशन मीन्स जुलूस निकाल रहे थे, किसके खिलाफ, ब्रिटिशर्स के खिलाफ। तो पुलिस ने आके उनके ऊपर लाठियां बरसाना शुरू कर दिया, उन्हें गोलियां मारना शुरू कर दिया, जिसकी वजह से जो वो सिचुएशन थी जहां पर लोग इकट्ठे हुए हुए थे और जहां पर पुलिस ने गोलियां चलानी शुरू कर दी, वो वायलेंट हो गया।
और सिचुएशन इतनी वर्स्ट हो गई कि लोगों ने वहाँ का पुलिस स्टेशन जला दिया, कितने सारे लोग पुलिस वालों को उन्होंने मार दिया। तो गांधी जी ने जब इतना वायलेंट देखा लोगों का तरीका कि लोग जो उनके, क्योंकि गांधी जी का मेन मोटिव क्या था कि कुछ भी अगर हमने स्ट्रगल करना है, कुछ भी फाइट करनी है ब्रिटिशर के अगेंस्ट, बट हमने मेथड कौन सा यूज करना है, नॉन वायलेंट। पर यहाँ पर मेथड कौन सा यूज हो रहा था, वायलेंट, जिसकी वजह से गांधी जी थोड़ा सा डिस्ट्रेस हो गए और इसकी वजह से उन्होंने नॉन कॉपरेशन मूवमेंट को क्या कर दिया, हॉल्ट। हॉल्ट मतलब रोक दिया, उन्होंने वापस ले लिया। तो नॉन कॉपरेशन मूवमेंट अलग-अलग जगह पर अलग-अलग तरीके से स्टार्ट हुआ, बट उसका भी क्या हुआ, इतना ज़्यादा वो सक्सेसफुल नहीं हुआ, क्योंकि नॉन कॉपरेशन मूवमेंट लास्ट में क्या हो गया था, वायलेंट। वायलेंट होने की वजह से गांधी जी ने उस मूवमेंट को वापस ले लिया। तो स्टूडेंट्स, हमने इस पूरे चैप्टर में जहां तक कवर किया उसका एक व्यू लेते हैं। हमने नॉन कॉपरेशन मूवमेंट क्या किया था स्टार्ट, हम नॉन कॉपरेशन तक पढ़ते हैं। सबसे पहले हमने फर्स्ट वर्ल्ड वार के बारे में रीड आउट किया था। फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के बाद हमने क्या देखा था, सत्याग्रह। सत्याग्रह में जहां पर चंपारण, खेड़ा और अहमदाबाद में गांधी जी ने सपोर्ट की थी लोगों की और उन्हें सक्सेस भी मिली। फिर क्या स्टार्ट हुआ था, रॉयल्ट एक्ट, जिसमें क्या था, दो साल बिना किसी ट्रायल के जो ब्रिटिशर्स हैं वो उस पर्सन को बंदी बना सकते हैं। पॉलिटिकल जो एक्टिविटीज हैं उसको उन्होंने सप्रेस करने की कोशिश की। फिर कौन सा मूवमेंट हुआ था, जलियांवाला बाग इंसिडेंट। उसके बाद हमने क्या पढ़ा, non cooperation movement in towns, in countryside, in plantation और फिर calling of the non cooperation movement. हम यहाँ तक इस चैप्टर को कवर कर चुके हैं जो ऑलमोस्ट आपका हाफ हो चुका है। सो स्टूडेंट्स, हम नेक्स्ट लेक्चर में पढ़ेंगे टुवर्ड सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट। उस लेक्चर में हम देखेंगे कि गांधी जी ने नॉन कॉपरेशन मूवमेंट को रोका तो है, पर इसका मीनिंग ये नहीं है कि गांधी जी ने ब्रिटिशर्स के खिलाफ अपनी लड़ाई को रोक दिया है। वो लड़ाई चालू रहेगी, पर इसके लिए उन्होंने थोड़ा सा टाइम लिया है ताकि लोगों को ट्रेन किया जा सके, वो ट्रेंड हो जाए और जो जो लूप होल्स रह गए हैं, जो जो उस मूवमेंट में कमियां रह गई थी उसमें सुधार करके दोबारा से एक न्यू मूवमेंट को लॉन्च किया जाएगा, जिसके बारे में हम अपने नेक्स्ट लेक्चर में पढ़ेंगे। तो
Next video में देखेंगे कि क्या-क्या चेंजेस किए गए थे और कैसे न्यू मूवमेंट स्टार्ट हुआ था। Thank you.